कि आप सभी प्यारे बच्चों को पता है कि नोबेल प्राइज 2020 किन किन व्यक्तियों को दिया जाएगा, उन उन व्यक्तियों के नामों की घोषणाएँ होनी शुरू हो चुकी है। शुरुआत तो ये मेडिसिन यानी कि चिकित्सा से हुई थी। रिसेंटली हम लोगों ने करंट अफेयर की वीडियो में जाना ही है कि तीन व्यक्तियों को चिकित्सा के क्षेत्र में हेपेटाइटिस वायरस की खोज के लिए एक नोबेल प्राइज के लिए नामांकित कर दिया गया है। और अभी रिसेंटली हमें एक न्यूज मिली है क्या कि फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया जाएगा किस लिए, ब्लैक होल पे रिसर्च के लिए तीन वैज्ञानिकों को। तो सबसे पहले तो इन तीनों वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बधाई हो और एक बड़े ही सौभाग्य की बात है कि इस बार एक महिला का नाम शामिल है इन तीन वैज्ञानिकों में। अगर हम लोग नोबेल प्राइज की हिस्ट्री को जरा सा गौर से देखते हैं तो महिलाओं के नाम जो है वो आपको चुनिंदा ही मिलेंगे। लगभग तीन चार ही महिलाएँ आपको देखने को मिलेगी जिनको नोबेल प्राइज मिला है। उनमें से इनका नाम शामिल हुआ और इस बार एक महिला का नाम शामिल हुआ तो एक बड़ी सौभाग्य की बात है, क्योंकि महिलाओं का दायित्व धीरे धीरे बढ़ रहा है समाज में। ये तो बहुत अच्छी बात है। तबका बराबर होना चाहिए, जितना वैल्यू पुरुष की है उतनी की उतनी वैल्यू महिला की भी होनी चाहिए। तो जानते हैं हम लोग क्या है ये पर्टिकुलर ब्लैक होल और क्या है ये वैज्ञानिकों का जीवन चरित्र, कहाँ से ये पढ़े हैं, कब इनका जन्म हुआ है। एक ब्रीफ हिस्ट्री जानने की कोशिश करते हैं इनके बारे में, जितना हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होगा। तो आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। स्टार आईक्यू यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्टार आईक्यू पीडीएफ के नाम से टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ के लिए आप इस टेलीग्राम चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। स्टार आईक्यू क्विज के नाम से टेलीग्राम ग्रुप भी है और आप फेसबुक और इंस्टा अगर चलाते हैं तो मुझे जरूर फॉलो करिएगा star IQ education search करके। बढ़ते हैं आगे हम लोग और अगली की बात हमारी ये है कि बहुत इंपॉर्टेंट और ब्रेकिंग न्यूज है हमारे आगे कि तीन वैज्ञानिकों को फिजिक्स के लिए जो है वो आ, मिलेगा नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज जैसा कि आप सभी को पता है कि दुनिया का सबसे बड़ा प्राइज है ये, ठीक है। और इसके लिए तकरीबन इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूं तो साढ़े आठ करोड़ के आसपास, भाई आठ से नौ करोड़ के अंदर बीच में जो है इनको पैसा मिलता है। अब क्या होता है कि नॉर्मली ये एक व्यक्ति को दिया जा सकता है, दो को दिया जा सकता है और तीन मैक्सिमम होंगे। अगर इस केस में क्या होता है कि एक से ज्यादा अगर हो जाते हैं वैज्ञानिक तो क्या करते हैं, वो जो प्राइज मनी है ये आपस में शेयर कर लेते हैं, ठीक है। शेयर कर लेंगे मतलब ये लड़ाई नहीं करेंगे, इनको इस प्राइज से ज्यादा जरूरी क्या होता है, इस अवार्ड की वैल्यू होती है, ठीक है। और ये बात भी आप याद रख लीजिएगा, कोई ऐसा नहीं है कि इन्होंने कोई एक या दो साल की रिसर्च के बाद ही अवार्ड जो है अपने नाम कर लिया हो, ठीक है। वैसे एक इनमें है रॉजर पेनरोस, आपने स्टीफन हॉकिन के नाम उसके साथ में इनका नाम जरूर सुना होगा। स्टीफन हॉकिन जो कि ब्लैक होल के रिसर्च में ही उनका नाम जाना जाता है। अब मैंने जैसे कहा कि कोई एक या दो साल का रिसर्च के बाद ही नोबेल प्राइज नहीं मिल जाता, ये कोई बीस तीस साल लग जाते हैं, अपनी जिंदगी के बहुत सारे सवाल गवा साल जो हैं वो गवा देने पड़ते हैं, तब जाके ही लाइफ में ये नोबेल प्राइज का नाम जो है या इस नोबेल प्राइज का तबका मिलता है।
और दूसरे एक व्यक्ति है जिनका नाम है रेनहार्ड गेंजेल और तीसरी जो महिला इनका नाम है एंड्रिया गेज। तो ये तीन व्यक्ति हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैंने इनका नाम पहले इसलिए लिया, उसका रीजन है क्योंकि इस बार का नोबेल प्राइज जो है ना, ये दो हिस्सों में तोड़ दिया। एक हिस्सा है रोजर पेनरोज के पास में और दूसरा जो हिस्सा है वो किसके पास में है, रेनहार्ड गेंजल और ये आपको पता ही है एंड्रिया गेज के पास में। अब सर इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि रोजर पेनरोज जो है ना, इन्होंने ब्लैक होल फॉर्मेशन के बारे में जिक्र किया है और जो ये दो बच गए गेंजल और गेज, इन दोनों ने क्या किया, हमारी जो आकाश गंगा है जिसको हम लोग मिल्की वे कहते हैं या इसको हम लोग दुग्ध मेखला भी कहते हैं, इसके सेंटर के अंदर सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज की है, यानी कि इन्होंने पर्टिकुलर जो है वो ब्लैक होल की डिस्कवरी की है। ओवरऑल तो ब्लैक होल की डिस्कवरी का ही सीधा रीजन है इनका ब्लैक होल फॉर्मेशन, कैसे ब्लैक होल प्रिपरेशन होता है, कैसे कैसे बन पा रहा है और ब्लैक होल की जो डिस्कवरी की है सटीक जानकारियां दे पाए हैं। इसी वजह से जो है इन तीनों वैज्ञानिकों को दिया जाएगा साल 2020 का फिजिक्स का नोबेल प्राइज। अब बात फंस गई कहां पे, पैसों की। तो देखिएगा जैसे कि टोटल जो भी रुपए होगा उनमें को दो हिस्सों में तोड़ा जाएगा। एक हिस्सा मिलेगा किसको, रोजर पेनरोज को, और दूसरे हिस्से में आधे आधे मिलेंगे इन दोनों को, क्योंकि इन्होंने जो है वो डिस्कवरी की है, इन्होंने अकेले ही जो है ब्लैक होल फॉर्मेशन का काम किया है। ठीक है, अब सवाल मन में आता है सर जी फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार कौन सी कमेटी देती है? तो इस कमेटी का नाम है Royal Academy of Science Stockholm Sweden. Royal Academy of Science Stockholm Sweden, इसके द्वारा दिया जाता है। जैसा कि आप सभी प्यारे बच्चों को पता है कि टोटल आपके जो है ये क्षेत्र कौन-कौन से हैं जहां पे दिए जाते हैं नोबेल प्राइज, टोटल छह हैं। एक इनके अंदर आपका कौन सा है, फिजिक्स है, एक आपका कौन सा होता है केमिस्ट्री, एक होता है मेडिसिन, एक होता है आपका इकोनॉमिक्स होता है, और एक आपका होता है लिटरेचर, और एक आपका होता है फिर लास्ट में बच गया पीस यानी कि शांति वाला। ये जो पांचों हैं ये दिए जाते हैं स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में ही, लेकिन जो ये आपका पीस यानी कि शांति है ये नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में दिया जाता है। ये बात भी आप याद कर लीजिएगा। अब मन में सवाल इतना सा आता है कि ये ब्लैक होल होता ही क्या है जिसके लिए इनको मिला है। मैं अगर बिल्कुल सटीक एक ही लाइन में इसका जवाब देना चाहूं ना तो ये वो लाइन है। ब्लैक होल ब्रह्मांड का वह हिस्सा है जहां पे गुरुत्वाकर्षण यानी कि ग्रेविटी इतनी ज्यादा होती है कि लाइट भी इस अगर एरिया के अंदर चली जाएगी तो वो वापस बिल्कुल नहीं आएगी। अगर मैं आपको थोड़ा सा विस्तार से समझाने की कोशिश करूँ ना तो देखिएगा दुनिया भर में बहुत सारे दैत्य सुने होंगे आप लोगों ने जो क्या करते हैं इंसानों को निगल जाते हैं। कुछ ऐसा ही समझिएगा कि ब्लैक होल जो है ये ब्रह्मांड का एक ऐसा दैत्य है जो अपने आप में बहुत सारे रहस्यों को संजोए हुआ है। और इन्हीं रहस्यों के बारे में हम लोग अगर जानने की कोशिश करें तो देखिएगा सबसे पहले दुनिया में सबसे पहले की बात कर रहा हूं मैं, साल था सत्रह और जो मिशेल जो है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अध्यापक थे, ठीक है, मिशेल इनका नाम था, इन्होंने ब्लैक होल के बारे में सबसे पहले बताया था या अपने विचार रखे थे। इस व्यक्ति का नाम बस आपको याद रखना है, क्या है, मिशेल है, ठीक है, 1786 के अंदर। उसके बाद में क्या हुआ, 1796 के की बात आती है तो एक वैज्ञानिक है जिनका नाम है पियरे, ठीक है, पियरे पीरे सामिन है। इन्होंने क्या किया, अपनी किताब है the system of black hole, इसके अंदर जो है इन्होंने ब्लैक होल के बारे में थोड़ा और बात बताई और कहा कि ये एक अंतरिक्ष में जो है यहाँ पे कोई मतलब आ, क्या टाइप की, कोई टाइप की रेज नहीं जा सकती है, कोई टाइप की लाइट नहीं जा सकती है, बहुत ही ज्यादा ग्रेविटी होती है, ठीक है, और गुरुत्वीय घेरे में होने की वजह से हर चीज जो है ब्लैक होल निगल लेता है। यहाँ तक की बात तो ठीक है, साबित हुई। फिर आगे आगे बढ़ते गए और ब्लैक होल बेसिकली क्या होता है, एक बहुत ही ज्यादा घनत्व और बहुत ही ज्यादा द्रव्यमान वाला पिंड होता है जो ब्रह्मांड में किसी भी वस्तु को अलग अगर हम लोग कंप्रेस करके बहुत छोटी कर देते हैं तो इसका जो मास होता है और डेंसिटी जो होती है वो गुरुत्वाकर्षण बल इतना अधिक हो जाएगा कि अगर बाहर से इसके अंदर लाइट भी डाली जाए तो शायद संभव नहीं होगा कि लाइट भी अगर हम लोग देखना चाहें तो देख भी सकें। और ऐसा ही अगर आप लोग अपनी अर्थ पे एग्जाम्पल अपनाते तो हमारी अर्थ है, अगर उसको बहुत छोटा कर देते हैं, बहुत ज्यादा छोटा कंप्रेस कर देते हैं तो उसका घनत्व बढ़ जाए और जो हमारी पूरी की पूरी पृथ्वी है, घनत्व से ज्यादा भी आपका ग्रेविटी डेंसिटी इन दोनों का ही हिस्सा होता है, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है इस वाली चीज से। और अगर सूर्य को भी अगर हम लोग कंप्रेस करके एक छोटा सा मटर के दाने के समान कर देना तो भी जो है वो ब्लैक होल में तब्दील हो जाएगा। सीधी सी बात तो इतनी सी है कि देखिएगा ब्लैक होल फॉर्मेशन कैसे होती है या ये बनता ही कैसे है। देखो ब्रह्मांड के अंदर अनेकों अनेक तारे होते हैं, ठीक है, और गैस और धूल के कारण बने हुए होते हैं वो सारे के सारे। अच्छा, ये बहुत सारे छोटे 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 आपके तारे होते हैं, इनको जनरली निहारिका के, निहारिका के नाम से पुकारते हैं, जहाँ पे हाइड्रोजन ज्यादा होती है, 25% हीलियम होती है और बाकी जो है धूल के कण होते हैं। अब यहाँ पे एक नाभिकीय संलयन यानी कि आपकी nuclear fusion की प्रोसेस जो है वो चलती ही रहती है, ठीक है। इसमें हाइड्रोजन प्लस में हाइड्रोजन मिलेगा तो बन जाएगा आपका क्या, हीलियम बन जाएगा, और हीलियम जो है वो बनता रहता है। अब यहाँ पे 25% के आसपास हीलियम है, ठीक है, और धीरे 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 जो है इनके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी इकट्ठी होती है, उसी एनर्जी से जो है उसे हम लोग सुपर ब्लास्ट, सुपरनोवा, महा सुपरनोवा के नाम से जो है वो पुकारा जाता है, ठीक है। और यही फिर आपका मतलब किसी भी चीज को बहुत छोटा कॉम्प्रेस कर दिया जाए तो ब्लैक होल बन जाएगा। और ये फॉर्मेशन वगैरह कैसे होती है ये बात मैंने आपको जो है वो बता ही दी है, ठीक है। ये इतना ज्यादा यूं होता है, मतलब यहाँ पे टाइम भी अगर, अगर पूछा जाए इसका टाइम क्या होगा तो टाइम की भी कोई वैल्यू नहीं होगी, टाइम का भी अस्तित्व जो है यहाँ पे खो जाएगा आपका। तो एक टाइप का ये होता है ब्लैक होल, जो कि आपको मैंने ब्रीफली बताने की जो है वो कोशिश की है।
अब इन तीनों वैज्ञानिकों के बारे में बात करें तो रोजर पेनरोज जो है आपका, इनका जन्म 1931 में ब्रिटेन के कॉलचेस्टर में हुआ था। कैम्ब्रिज ब्रिटेन के उन्नीस सौ सत्तावन में पीएचडी और ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर हैं ये। एक है आपके रेन गेंजल, ठीक है, इनका जन्म जो है उन्नीस सौ बावन के अंदर जर्मनी के बैंड होमवर्क वोर डेर होहो में हुआ है। 1978 में बॉन यूनिवर्सिटी जर्मनी से पीएचडी की है। देखो कितनी टॉप की यूनिवर्सिटी है, वहां से ये पढ़े हैं, इस वजह से तो ये नोबेल प्राइज तो इनको खैर मिलना जाहिर सा ही था ही। Max Planck Institute for Extra Terrestrial Physics Garching German के निदेशक और कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी बर्कले यूएस में प्रोफेसर भी हैं ये। और तीसरी जो महिला है आंड्रिया गेस, इनका जन्म 1965 के अंदर अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में हुआ है और ये बहुत ही जो है आपकी जो कि नंबर वन यूनिवर्सिटियों के अंदर कई बार नाम जाना जाता है इसका उन्नीस सौ बावन में कैलिफोर्निया टेक्निकल यूनिवर्सिटी, ठीक है, मैसाचुसेट्स से भी पढ़ी हुई है जो कि वर्तमान में नंबर वन है और कई बार जो है कैलिफोर्निया का भी नंबर वन आ जाता है, वहां से ही पढ़ी हुई है और अमेरिका से पीएचडी की है और कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी लॉस एंजलिस में अमेरिका के अंदर जो है ये प्रोफेसर हैं। तो इन तीनों को मिला है संयुक्त रूप से ये अवार्ड। आपको इतनी बातें याद रखनी थी ब्रीफली। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। होपफुली आपको काफी सारी चीजें देखने को मिली, समझने को भी मिली। Thank you, thank you so much.